Anthurium एक ऐसा प्लांट है जो बहुत आसानी से हमारे यहाँ ग्रो होता है। बस अगर आप इसको हैंडल करना सीख जाएं और कुछ चीज़ें इससे जुड़ी हुई आपको समझ में आ जाएं तो आपके यहाँ anthurium के ये फूल ऑलमोस्ट साल भर में आठ नौ महीने खिलते रह सकते हैं। और आज इस वीडियो में मैं दस ऐसी समस्याएं जो एंथुरियम्स में आती हैं और उनके क्या पॉसिबल सॉल्यूशंस हैं उन पे बात करूंगी।
जैसे जैसे मौसम बदल रहा है हमको अब अपने ट्रॉपिकल परमानेंट प्लांट्स की याद आने लगी है और anthurium ऐसा ही प्लांट है। मेरा जो anthurium केयरिंग का वीडियो था वो आप सब लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया और देखिए इस समय भी मेरे anthurium में flowers आना शुरू हो गए और बाकी के जो एंथुरियम्स हैं उनकी हालत तो बहुत ही अच्छी है। बस ये है कि फूलों की तादाद पहले से कम हो गई है या फूलों का आकार अब छोटा-छोटा है।
इसलिए पहली प्रॉब्लम तो ये है कि सर्दियां खत्म होने लगी हैं और anthurium में फूल आने नहीं शुरू हुए हैं, या क्या ऐसा करें कि इनमें flowering की प्रोसेस शुरू हो जाए। बीती दो फरवरी को मैंने अपने प्लांट्स में छः सात ग्रैन्यूल डीएपी के और चौथाई चम्मच बोन मील पाउडर डाल करके एक लीटर पानी को इस तरह से घोल के रख लिया था और दो दिन तक रखने के बाद जब इसमें बहुत अच्छे से एयर बबल फॉर्म हो गई तो मैंने अपने पांच anthurium के प्लांट्स में इसको डाल दिया। और आप देखिए आज जो तारीख है वो है सत्ताईस फरवरी और मेरे प्लांट में flowering स्टार्ट हो गई है। कुछ में तो काफ़ी अच्छे फूल खिले हैं, कुछ में अभी छोटे हैं, धीरे-धीरे बढ़ रहे हैं, पर flowering होनी शुरू हो गई है। और अगर अभी तक आपके प्लांट में flowering नहीं आ रही हो तो आप इस फॉर्मूले को अपना सकते हैं। इसके अलावा दो बातें और आपको ध्यान रखनी होगी। एक तो आप ये चेक कर लीजिए कि आपका जो प्लांट है वो कहीं रूट बाउंड तो नहीं है। रूट बाउंड हो तो रिपॉटिंग कर लीजिए और प्लांट को फर्टिलाइजर डालने के अगले दिन से इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखिए, क्योंकि anthurium का जो प्लांट होता है वो ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट में ही अच्छे से चलता है और उसमें फूल तभी होंगे जब वो ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट में रखा होगा। अगर आप नॉर्थ इंडिया में रहते हैं तो एंथुरियम्स में साल भर में कम से कम नौ दस महीने फूल खिलते हैं, पर सर्दियों में आपको इनको ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट की जगह अच्छी सनलाइट वाले एरिया में रख देना चाहिए, जिससे इनके फूल मेंटेन भी बने रहेंगे और नए फूल बनते भी रहेंगे।
anthurium की अगर आप रिपोर्टिंग करना चाह रहे हैं तो किस तरह का सॉइल कॉम्बिनेशन यूज करें।
anthurium के लिए एक ऑर्गेनिक बेस वाली मॉइस्चर रिटेनिंग सॉइल की ज़रूरत होती है और anthurium के लिए सॉइल बनाए कैसे, इस पर मेरा एक वीडियो है जो आपको इस वीडियो के एंड में आता मिलेगा, जिस पे जा कर के आप anthurium के लिए मिट्टी कैसे तैयार करें उसको देख सकते हैं। और यकीन मानिए कि जो मिट्टी का कॉम्बिनेशन मैंने बताया है वो थोड़ा सा उसमें इंग्रेडिएंट्स तो हैं ज़्यादा, पर वो मिट्टी एंथुरियम्स के लिए बहुत सपोर्टिव है और आपके anthurium उसमें बहुत अच्छे से ग्रो होंगे। अक्सर anthurium की पत्तियां कॉर्नर से और कई बार पूरी पत्ती भी ब्राउन और क्रिस्प होने लगती है और आप समझ नहीं पाते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। जैसे
मौसम की वजह से देखिए एक लीफ पर थोड़ा सा इस तरह का निशान आ गया है।
और इसका जो सबसे बड़ा कारण है मेरे प्लांट के केस में वो है लो ह्यूमिडिटी के लेवल्स। जब ह्यूमिडिटी काफ़ी कम होती है वातावरण में तो भी इस तरह की पत्तियां हो जाती हैं। सर्दियों में कम टेम्परेचर की वजह से भी ऐसी पत्तियां होती हैं। ये अंडर वाटरिंग की वजह से भी ऐसा होता है, क्योंकि हाल के दिनों में जब ज़्यादा ठंड थी तो मैं अपने प्लांट को बचाए रखने के लिए उसमें कम पानी डाल रही थी, जिसकी वजह से पत्तियां इस तरह की ब्राउन और क्रिस्प हो गई। तो इसलिए आप अपने प्लांट के चारों ओर अगर ह्यूमिडिटी का लेवल को मेंटेन रखेंगे तो आपके प्लांट की पत्तियां हेल्दी बनी रहेंगी और इस तरीके की नहीं होंगी। इस तरह की क्रिस्पी पत्तियों को आप जॉइंट पर से हटा दें, ऊपर से नहीं काटें, नीचे से जहाँ से निकलती हैं वहीं से काटना चाहिए। और इसके अलावा आप पत्तियों को आधा भी काट करके रख सकते हैं अगर प्लांट में कम पत्तियां हैं तो। अब इनका जो परमानेंट सोल्यूशन है बेजान रूखी हुई पत्तियों से निजात पाने का, ह्यूमिडिटी के लेवल को तो बढ़ाना ही है, इसके साथ ही साथ आप कोई भी सीवीड फर्टिलाइज़र या माइक्रो न्यूट्रिएंट पाउडर यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ अपने प्लांट्स में चेलेटेड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स यूज़ कर रही हूँ। इसको डाल करके बहुत अच्छे से पॉट में मिक्स कर देंगे। फिर जब वाटरिंग करेंगे तो ये प्लांट की रूट्स धीरे-धीरे एब्जॉर्ब करेंगी। ये प्लांट को जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनको एब्जॉर्ब करने में हेल्प करेगा। और देखिए सात आठ दिनों बाद जो नई पत्तियां निकल रही हैं वो देखिए कितनी ज़्यादा शाइनी हैं और कितनी अच्छी दिखाई पड़ रही हैं। अगर आपका प्लांट छोटा है, उसमें ग्रोथ नहीं हो रही है, बढ़ नहीं रहा है, तब आप जो बताए हुए फर्टिलाइज़र कॉम्बिनेशन है उनकी जगह पे आप ten is to ten is to ten combination वाला N P K fertiliser use करिए, क्योंकि छोटे प्लांट को बढ़ने के लिए नाइट्रोजन की ज़रूरत होगी, इसलिए उस समय इस फर्टिलाइज़र को यूज़ करने से आपके प्लांट में ग्रोथ अच्छी होगी, वो ज़्यादा अच्छा, हेल्दी, बुशी और बड़ा होगा। अगर आपके Anthurium में फूल झड़ जा रहे हैं और इसके साथ ही पत्तियां भी पीली हैं तो इसका मतलब ये है कि आप प्लांट में ओवर वाटर कर रहे हैं। अक्सर ऐसा होता है कि लोग, क्योंकि एक ह्यूमिडिटी लविंग प्लांट है, ट्रॉपिकल प्लांट है, तो लोग ह्यूमिडिटी को पानी के साथ कंफ्यूज कर लेते हैं और ज़रूरत से ज़्यादा अपने प्लांट में पानी देने लगते हैं। Anthurium एक मॉइस्चर लविंग प्लांट तो है, पर ये ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं पसंद करता है, क्योंकि जहां ओवर वाटरिंग हुई इसके फूल झड़ने लगेंगे, इसकी पत्तियां पीली होने लगेगी और अल्टीमेटली ये प्लांट मर जाएगा। पर अगर फूल क्रिस्पी होकर के सूख रहे हों और पत्तियां ब्राउन हो रही हों तो ये फिर अंडर वाटरिंग से रिलेटेड मामला है। पर आप ये ध्यान रखें, ओवर वाटरिंग किसी भी हाल में ना करें। पॉट का साइज क्या होना चाहिए? कई बार हमको ये गलतफहमी होती है कि अगर हम बड़ा अच्छा पॉट दे देंगे तो हमारा प्लांट ज़्यादा बड़ा और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और ये जो चीज़ होती है, ये जब नए-नए हम प्लांट लगाने लगते हैं तो बहुत होती है। हम किसी भी प्लांट को उठा करके सेरेमिक के पॉट में लगा देते हैं, प्लास्टिक के पॉट में लगाते हैं, टेराकोटा के पॉट में लगाते हैं, बिना सोचे। हर प्लांट के लिए एक अलग-अलग टाइप के पॉट सूटेबल होते हैं। Anthurium के लिए आप छोटा प्लास्टिक का पॉट चूज करें,
वो इनके लिए बेस्ट होता है, क्योंकि प्लास्टिक के पॉट में एक तो नमी बनी रहती है, पर आपको हमेशा ओवर वाटरिंग को लेकर के सतर्क रहना पड़ेगा। पर anthurium की जो अच्छी ग्रोथ के लिए आप छोटे आकार के प्लास्टिक के पॉट लें। क्या मर रहे anthurium plant को बचाया जा सकता है? उस केस में बचाया जा सकता है जब उसमें आंशिक रूप से root rot हुआ हो, यानी कि रूट्स थोड़ी बहुत ठीक भी हो और स्टेम भी थोड़ी हार्ड हो, बहुत ज़्यादा पीली और गली हुई ना हो, तो उस प्लांट को तुरंत रिपॉट करके आप बचा सकते हैं। रिपॉट करने के 2-3 दिन बाद उसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट पाउडर डालिए और फिर 4-5 दिनों बाद उसमें ten is to ten is to ten N P K डालिए और उसमें नई ग्रोथ वापस आ जाएगी। कई बार ऊपर से प्लांट नहीं दिखता है पर अंदर रूट बॉल सुरक्षित रहती है, तब भी anthurium वापस ग्रो हो जाता है। इसलिए अगर आपके प्लांट में ऊपर पत्तियां दिखनी बंद हो गई हो तो उसको तुरंत डिस्कार्ड करने की जल्दी मत दिखाएं। उसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट और N P K ten is to ten is to ten डालें, क्या पता आपके प्लांट में दोबारा ग्रोथ शुरू हो जाए।
anthurium के बारे में कुछ ऐसी बातें हैं जिनको समझ लेना जरूरी होता है। जब आप नया नया anthurium का प्लांट नर्सरी से लेके आते हैं तो इतना सुंदर लग रहा होता है, बिल्कुल बुके के जैसा। आपका मन होता है उसको घर के अंदर लंबे समय तक रखें और आप कई बार अपने लिविंग रूम में उसको सजा लेते हैं। पर ये ध्यान रहे कि जो फूल निकले हैं वो तो बहुत आराम से लंबे समय तक घर के अंदर चलते रहेंगे, पर नए फूल बनने के लिए धूप की ज़रूरत होती है और कई बार इनसफिशिएंट लाइट की वजह से अचानक से आपका anthurium plant मरने लगता है। इसलिए आप इस बात का खास ध्यान रखें। पर अगर आप घर में रखना चाहते हैं तो किसी भी सनी विंडो के पास आप उसको रख सकते हैं, खास करके बाथरूम्स और किचन दो जगह ऐसी होती हैं जो anthurium को घर के अंदर रखने के लिए बेस्ट होती हैं, क्योंकि यहाँ पर ह्यूमिडिटी का लेवल और जगहों के मुकाबले ज़्यादा हाई होता है।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर पुश कर दीजिएगा ताकि गार्डनिंग से जुड़े हुए मैं जो भी अपडेट करूं वो आप तक पहुंचे। वीडियोस पसंद आने पर आप उनको अपने गार्डनिंग लविंग फ्रेंड्स के संग शेयर कर सकते हैं। वीडियो पे लाइक करना, कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूला करें, क्योंकि जब आप ऐसा करते हैं तो हमारे वीडियोस ज्यादा स्प्रेड होते हैं, वो ज्यादा लोगों तक पहुंचते हैं। Thank you very much.